Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर बात करेंगे Yes Bank के बारे में। तो दोस्तों, जैसा कि हमें पता है, Yes Bank के क्वार्टर टू के नतीजे काफ़ी अच्छे आए और आज की तारीख में हमको मार्केट में काफ़ी पॉजिटिव रिएक्शन देखने के लिए मिली। क्योंकि यहाँ आप देख सकते हैं प्रीवियस क्लोजिंग हमारी 13.30 की थी और हाई बनता है 13.95 का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ज़बरदस्त Profit Booking आती है और Profit Booking के बाद आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर जो आज क्वांटिटी ट्रेड हुई है वो तकरीबन साढ़े अट्ठारह करोड़ से ज़्यादा है, साथ ही साढ़े सात करोड़ से ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवर हुई है, यानी कि ओवरऑल ट्रेड का तकरीबन 41% से ज़्यादा हमको ट्रेड होता हुआ दिखाई पड़ा है। यहाँ कुछ चीज़ें जो आपको जान लेनी चाहिए, जैसे कि देखिए दोस्तों, Yes Bank ने हाल फिलहाल में डीएचएफएल के जो Bonds हैं उनको दोस्तों यहाँ पर सेल किया है और तकरीबन 500 करोड़ के लगभग जुटाने की कोशिश करी है सेकेंडरी मार्केट से। तो दोस्तों पूरी चीज़ क्या ज़रा उसको समझ लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर Yes Bank ने जो Bonds हैं डीएचएफएल के वो बेचे हैं और 500 करोड़ जुटाए हैं। और चूंकि देखिए दोस्तों यहाँ पर ये जुटाने का जो कारण है वो चूंकि इनका जो एक्सपोजर था डीएचएफएल में उसको दोस्तों यहाँ पर कम करने की कोशिश की गई है, जिस चीज़ को आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ऑलरेडी दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो इनका एक्सपोजर है वो दोस्तों देखिएगा यहाँ पर बॉन्ड की फॉर्म में था, जिसको यहाँ पर पूरी तरीके से मोनेटाइज किया गया है और ये मार्केट में सेल करके किया गया है। अभी चूंकि इनके पास कुछ रिमेनिंग Bonds भी बाकी हैं, यानी कि यहाँ पर अभी और भी हो सकता है बिकवाली से पैसा जुटाया जाए, तो इस चीज़ को आप यहाँ जान सकते हैं, जिसको prashant kumar जी जो कि एमडी हैं Yes Bank के, उन्होंने बताया है। अब चूंकि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Yes Bank ये भी कह रहा है कि वो उसके जो म्यूचुअल फंड्स हैं उनको दो, 2020 के एंड तक बेचकर दोस्तों यहाँ पर भी कैपिटल जुटा सकता है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बेसिकली रिकवरी पर पूरी तरीके से जो बैंक है वो अभी काम कर रहा है। और चूंकि यहाँ आप देख सकते हैं कि रिकवरी जो है उसको अगर आप देखते हैं, चूंकि देखिए दोस्तों Yes Bank की जो इन्वेस्टमेंट थी डीएचएफएल में उसके जरिए जो बैंक ने पैसा जुटाया है, तो यहाँ पर prashant kumar जी ने बताया है कि बैंक ने तकरीबन 900 करोड़ जुटाए हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑलरेडी 900 करोड़ जुटाए जा चुके हैं जो इन्वेस्टमेंट डीएचएफएल में थी उसके जरिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पैसा यहाँ पर जुटा लिया गया है। अब चूंकि दोस्तों जो यहाँ पर रिकवरी में जितनी भी डिले हुआ है उसका कारण कोविड नाइन्टीन है, इस तरीके की बात यहाँ पर बताई जा रही है। वहीं दोस्तों अगर आगे आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों जो Yes Bank है उसके जो एडवांसेज हैं दोस्तों वो पूरी तरीके से कॉर्पोरेट से रिटेल की तरफ मूव कर चुके हैं, यानी कि अब बैंक रिटेल के पोर्टफोलियो पे ज़्यादा फोकस कर रहा है बजाय कॉर्पोरेट के पोर्टफोलियो से। क्योंकि दोस्तों कॉर्पोरेट के पोर्टफोलियो में ज़रूर ग्रोथ ज़्यादा होती है लेकिन रिस्क बहुत ज़्यादा है। अब चूंकि यहाँ पर पूरी तरीके से आप देख सकते हैं कि रिटेल बुक पर काम चल रहा है और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो डिपॉजिट है, बेसिकली डिपॉजिट को भी बहुत एग्रेसिवली ग्रो करने की कोशिश की जा रही है। और दोस्तों ये कैसे किया जाएगा, दोस्तों यहाँ पर ये काम करने के लिए आप खुद देख सकते हैं कि बेसिकली यहाँ पर इन्होंने बताया है कि ये जितनी भी इनकी ब्रांचेज होंगी, बेसिकली दोस्तों ये जितना भी काम किया जाएगा उसमें कस्टमर का जो डिजिटलाइजेशन है, यानी कि दोस्तों जो इनका यूपीआई का प्लेटफॉर्म है, फ़ोन पे ही है, उनके ज़रिए दोस्तों यहाँ पर कस्टमर को जोड़ा जाएगा और उनके ज़रिए ये अपने डिपॉजिट को बढ़ाने की कोशिश करेंगे, जिसके थ्रू यहाँ पर इनके जो डिपॉजिट्स हैं उनमें जो इंप्रूवमेंट आएगा, यानी कि क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो में, वो तकरीबन दोस्तों 123% से 100% के लगभग आपको देखने के लिए मिलेगा 2020 के अंत तक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से डिजिटली Yes Bank जो है यहाँ पर काम करने की कोशिश कर रहा है। चूंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, Yes Bank जो है अपनी 2022 से पहले कोई भी नई ब्रांच नहीं खोलेगा और जो खोलेगा भी वो मौजूदा ब्रांच से साइज में काफ़ी छोटी होंगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं पूरी तरीके से जो एफिशिएंट काम करने की कोशिश की जा रही है। वहीं दोस्तों जो कुमार साहब है उन्होंने ये भी बताया है कि 2300 करोड़ के लगभग जो इनका लोन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं वो स्लिप हुआ है और डिफॉल्ट में चला गया है। अब दोस्तों यहाँ पर अब चूंकि मैं आपको बताना चाहूँगा कि बैंक ने यह भी कहा है कि ये जो ये बेसिकली इसको अभी तक कैरेक्टराइज नहीं किया गया एनपीए में, क्योंकि यहाँ पर देखिए दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का कुछ दो, दोस्तों यहाँ पर कुछ आदेश है जिसके कारण यहाँ आप देख सकते हैं कि इन्होंने ये जो 2300 करोड़ के लगभग लोन अभी स्लिप हुए हैं डिफॉल्ट में, उनको अभी एनपीए में शामिल नहीं किया है। वहीं दोस्तों कुछ अनदर 4000 करोड़ के लगभग लोन्स हैं जो कि ओवर ड्यू हैं 60 डेज के लगभग, जो अभी रिस्क पर हैं, इस तरीके की चीज़ यहाँ बताई गई है। वहीं जो स्ट्रेस लोन है वो तकरीबन 1300 करोड़ के लगभग इस करंट ईयर में यहाँ पर दोस्तों तकरीबन ये जो स्ट्रेस लोन है उसके लिए 1300 करोड़ रुपए के लगभग जरूरत पड़ेगी, इस तरीके की बात भी यहाँ बताई गई है। और चूंकि मैं आपको बताना चाहूँगा कि मौजूदा जो क्वार्टर था उसमें 1900 करोड़ के लगभग प्रोविजनिंग कर दी गई है एनपीएस के लिए, जो मैंने आपको बताई थी, जो कि पेंडेमिक के कारण थी। तो दोस्तों ये पूरी की पूरी रिपोर्ट है जिसको आपको यहाँ समझना चाहिए और आप यहाँ जान पाएंगे कि बैंक जो है वो बेसिकली पैसा जुटाने पर कोशिश कर रहा है, यानी कि बैंक को अपनी ग्रोथ के लिए पैसे की यहाँ आवश्यकता है और जितनी भी इनकी इन्वेस्टमेंट है उनके जरिए वो पैसा जुटाने की कोशिश कर रहे हैं। टेक्निकल चार्ट पर अगर आप देखेंगे तो दोस्तों मैं आपको बताना बताना चाहूँगा कि यहाँ पर अगर आप डेफिनेटली चीज़ों को समझेंगे तो यहाँ आप ये जान पाएंगे कि यहाँ पर डेफिनेटली आज की तारीख में ज़बरदस्त Profit Booking हुई है। बैंक निफ्टी निफ्टी दोनों में ही गिरावट रही है। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो क्लोजिंग हुई है इस कैंडल की वो तकरीबन इस कैंडल के ऊपर ही है, जो कि 13.15 के लगभग है। यानी कि कल की तारीख में हमको एक थोड़ा पॉजिटिव आउटपुट यहाँ देखने के लिए मिलना चाहिए, यानी कि यहाँ पर Profit Booking के कारण ही ये कैंडल आपको ऐसी बनती हुई दिखाई पड़ी है। निफ्टी बैंक निफ्टी में भी कुछ खास दोस्तों आज की तारीख में कुछ अच्छा आउटपुट नहीं था, लेकिन जो चीज़ यहाँ समझने वाली है वो ये कि जो 48 से लेके अभी हमारी 30 की रेंज थी दोस्तों वो बिल्कुल बरकरार है। आप देख सकते हैं कि हमने इसको बिल्कुल भी निकाला नहीं है और हमारी जो 48 के आरएसआई की जो रेंज थी वो भी, भी बनी हुई है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो है हम इसी रेंज के अंदर दोबारा से काम करते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। यानी कि 30 टू 48 की जो आरएसआई की रेंज है उसको ही हो सकता है आगे भी Yes Bank जो है वो थोड़ा फॉलो करे। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा चीज़ों को समझना होगा। बहरहाल ये दो कैंडल काफ़ी अच्छे वॉल्यूम की थी और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी कैंडल थी। यानी कि दोस्तों यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा काम हुआ है। अब देखने वाली बात है कि कल की तारीख में किस तरफ हम मूव करते हैं, क्योंकि अगर ये हमारा थर्टीन पॉइंट फिफ्टीन एक सपोर्ट बना तो डेफिनेटली यहाँ से हम ऊपर की तरफ ही मूव करेंगे। हालांकि छोटा मोटा आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर पूरी तरीके से लोगों ने कोशिश की है प्रॉफिट बुक करने की और पैसा बनाने की, और यहाँ पर ज़बरदस्त ट्रेड भी हुआ है। लेकिन यहाँ पर अभी भी हमारी रेंज 48 से लेकर 30 की बची हुई है, यानी कि हम यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसके साथ मैं वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन से प्रेस कर दीजिए, आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का क्वेश्चन ना भूलिएगा। चलिए थैंक यू.